तुलसी विवाह के दिन भगवान विष्णु के स्वरूप शालिग्राम भगवान से माता तुलसी का विवाह किया जाता है। इस दिन पूजा पाठ का विशेष महत्व है। इस वर्ष तुलसी विवाह 5 नवंबर 2022 को है। शास्त्रों में बताया गया है कि घर पर ही तुलसी विवाह का आयोजन करने से कन्यादान के समान फल की प्राप्ति होती है, साथ ही सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। तो आइए जानते हैं भगवान शालिग्राम और तुलसी विवाह की कथा के बारे में। शिव पुराण में बताया गया है कि भगवान शिव के क्रोध से एक दैत्य जिसका नाम जलंधर था, उसका जन्म हुआ। जलंधर का विवाह वृंदा नाम की कन्या से हुआ, जो बहुत पतिव्रता स्त्री थी। जलंधर को यह वरदान प्राप्त था कि वह तब तक नहीं मर सकता जब तक उसकी पत्नी का सतीत्व नष्ट नहीं हो जाता। इस वरदान के अहंकार में जलंधर ने चारों तरफ हाहाकार मचा दिया। साथ ही उसने स्वर्गलोक को भी जीत लिया। इस अहम में एक दिन उसने कैलाश पर्वत पर भगवान शिव का वध करने का प्रयास किया, लेकिन वह सफल नहीं हो पाया। उसके पास वृंदा के सतीत्व की शक्ति होने के कारण भगवान शिव भी उसे पराजित ना कर पाए। तब सभी देवता भगवान विष्णु के पास उस दैत्य को पराजित करने के लिए विनती लेकर पहुंचे। भगवान विष्णु को यह ज्ञान था कि जलंधर को उसकी पत्नी वृंदा के सतीत्व ने बचा रखा है। इसके बाद भगवान विष्णु जलंधर के वेश में वृंदा के पास पहुंचे और इस अज्ञानता में वृंदा उन्हें अपना पति समझकर पतिव्रता का व्यवहार करने लगी। इससे उसका सतीत्व टूट गया और ऐसे जलंधर का वध हो गया। भगवान विष्णु के द्वारा किए गए इस लीला से वृंदा बहुत क्रोधित हुई और भगवान विष्णु को पाषाण बनने का श्राप दे दिया। इसके बाद भगवान विष्णु पत्थर के रूप में बन गए। इसके बाद सृष्टि का संतुलन बिगड़ने लगा। सभी देवतागण वृंदा के पास पहुंचे और उनसे भगवान विष्णु को श्राप मुक्त करने की विनती की। तब वृंदा ने उन्हें श्राप मुक्त कर दिया और स्वयं आत्मदाह कर लिया। तब वृंदा के भस्म से तुलसी का पौधा उगाया। भगवान विष्णु वृंदा के सतीत्व से इतने प्रसन्न हुए कि उन्होंने शालिग्राम रूप ले लिया। श्री हरि ने घोषणा की कि तुलसी के बिना मैं प्रसाद को ग्रहण नहीं करूंगा। मेरा विवाह शालिग्राम रूप से तुलसी के साथ होगा। कालांतर में इस स्थिति को लोग तुलसी विवाह के नाम से जानेंगे। कहते हैं कि जो शालिग्राम और तुलसी विवाह कराता है उसको वैवाहिक जीवन खुशियों से भर जाता है, साथ ही उसे कन्यादान करने के समान पुण्य मिलता है। जय श्री।